नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एम डब्ल्यू क्लासेस में। आज हम पढ़ेंगे डी एफ सी एग्जाम है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। ये पार्ट फर्स्ट है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का। जितने भी मैंने क्वेश्चन लिए हैं वो सब प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये ओवरऑल पार्ट 16 है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने 16 अक्टूबर 2022 को देश पर भारत का पहला एल्यूमिनियम फ्री ट्रैक का उद्घाटन किया। Union minister of railway Ashwini Vaishnaw on 16 October 2022 inaugurated Indian first aluminium free track at which place? इसका करेक्ट आंसर है भुवनेश्वर रेलवे में अश्विनी वैष्णव ने इंडिया का फर्स्ट एल्यूमिनियम जो फ्री ट्रैक था वो उसका उद्घाटन किया था 16 अक्टूबर 2022 को। इस रैक को डेवलप किसने किया है? जो फ्री ट्रैक बना है उसको डेवलप किया है आरडीएसओ ने और हिंडलको एंड बेस्को वैगन ने। जो आरडीएसओ है वो रेलवे के अधीन काम करती है, पीएसयू कंपनी है रेलवे की। आरडीएसओ का फुल फॉर्म है research design and standard organisation. ये बना कब थी? 1957 में बनी थी ये कंपनी और रेलवे मिनिस्ट्री के अंदर काम करती है। इसका हेडक्वार्टर लखनऊ में। जो फ्री ट्रैक बने हैं एल्यूमिनियम के वो कार्बन रिडक्शन कम करेंगे। एक सिंगल रेक 14,500 टन जो CO2 emission है वो कम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first steam locomotive number F seven hundred thirty four was manufacture in 1895 by which workshop? पहला स्टीम लोकोमोटिव नंबर नंबर है उसका 734 किस वर्कशॉप द्वारा बनाया गया था उन 1885 में? तो इसको अजमेर वर्कशॉप ने बनाया था। अजमेर वर्कशॉप ने बनाया था इसको। और जो एफ सात सौ चौंतीस इंजन था वो फर्स्ट लोकोमोटिव इंजन था जो इंडिया ने खुद बनाया था। जो अजमेर वर्कशॉप है वो किसके अधीन काम करती है? राजपूत और मालवा रेलवे उसके अंदर आती है। 1895 में बनाया था ये इंजन। और अभी ये इंजन कहाँ रखा है? Steam locomotive engine seven seven thirty four engine कहाँ रखा है अभी? रेल म्यूजियम में रखा है, नेशनल रेल म्यूजियम जो कि दिल्ली में है। जो नेशनल रेल म्यूजियम है वो चाणक्यपुरी में पड़ता है, चाणक्यपुरी में पड़ता है दिल्ली में। और ये बना कब था? यह बना था 1 फरवरी 1977 में, 1970 में बना था। 1 फरवरी 1977 में बना था रेल म्यूजियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many passenger travel in first passenger train whose run between Bombay to Thane in 1853? 1853 में बॉम्बे से थाने के बीच चलने वाली पहली पैसेंजर ट्रेन में कितने यात्रियों ने यात्रा की थी? तो कितने यात्री थे इसको बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। 400 यात्रियों ने यात्रा करी थी इस ट्रेन में। 16 अप्रैल 1853 में ये ट्रेन चली थी बॉम्बे से थाने, 34 किलोमीटर के डिस्टेंस कवर करी थी। 14 कोचेस लगे थे इसमें, 400 पैसेंजर बैठे थे। इसमें 3 लोकोमोटिव इंजन थे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, सुल्तान, सिंध और साहेब, ये 3 लोकोमोटिव इंजन लगे थे इसमें। और उस टाइम गवर्नर जनरल कौन थे इंडिया के? गवर्नर जनरल थे Lord Dalhousie, father of Indian railway भी बोलते हैं। लॉर्ड डलहौजी ने चलवाई थी फर्स्ट ट्रेन बॉम्बे से थाने 1853 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was inventor of railway engine? Railway engine का आविष्कार किसने किया था? इसका आंसर है जॉर्ज स्टीफेंसन। जॉर्ज स्टीफेंसन ने इन्वेंट किया था रेलवे इंजन और इन्हीं को फादर ऑफ रेलवे बोलते हैं या फादर ऑफ रेलवे इंजन बोलते हैं। जॉर्ज स्टीफेंसन को बोलते हैं फादर ऑफ railway engine. Next question है, इन 1952 में it was decided to replace the existing rail network with how many zone. 1952 में मौजूद रेल नेटवर्क को कितने जोन में बदलने का निर्णय लिया था? तो इसका करेक्ट आंसर है छह रे, रेलवे जोन बनाए थे हमने। रेलवे जोन के ऊपर एक सेपरेट लेक्चर लिया है मैंने, उसमें जितने भी रेलवे जोन है, हमारा 19 रेलवे जोन है, उसके ऊपर मैंने बात करी है और बहुत डिस्कस करा है, उसके ईयर भी बताए मैंने कौन सा रेलवे जोन कब बना था। तो वो लेक्चर की जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वो लेक्चर जरूर देखिएगा। छह रेलवे जोन बने थे, अभी प्रेजेंट में 19 रेलवे जोन है। अगर मेट्रो रेलवे को मिलाएंगे, मे जो कोलकाता की मेट्रो रेल है, मेट्रो रेलवे, उसको मिला के 19 जोन है। तो 1951 में तीन जोन बने थे, 1952 में तीन जोन बने थे। अगर क्वेश्चन आता है 1952 में कितने जोन बने थे, टोटल सिक्स जोन हो गए थे उस टाइम। वही क्वेश्चन पूछा था कि कितने जोन बन गए थे, सिक्स जोन बन गए थे। हर वेबसाइट में अलग इन्फॉर्मेशन है, ये मैंने ऑफिशियली रेलवे की वेबसाइट से निकाला है। तो क्वेश्चन यही आएगा, 52 में कितने जोन बने थे, 6 जोन बने थे। 55 में एक जोन बना था, 58 में एक जोन, 66 में एक जोन, 98 में एक जोन, 2002 में दो जोन बने थे। आपको 2003 का फिगर याद रखना है, 5 जोन बने थे। 2010 में एक जोन बना था और 2019 वाला जोन है वो लेटेस्ट जोन है, वो था south coast railway zone. South coast railway zone तीन स्टेटों में पड़ता है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु और तेलंगाना। ये चार स्टेट, चार स्टेट में पड़ता है साउथ कोस्ट रेलवे जोन। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, आप मेरा रेलवे जोन वाला लेक्चर देखिए, उसमें मैंने डिटेल में बताया है कि उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first CEO of railway board. Railway board के पहले सीईओ कौन है? तो रेलवे बोर्ड के पहले सीईओ थे Vinod Kumar Yadav ji. Vinod Kumar Yadav ji first chief executive officer बने थे रेलवे बोर्ड के। रेलवे बोर्ड कब बना था? मार्च 1905 में रेलवे बोर्ड बना था। वो जो विनोद कुमार यादव थे, इससे पहले जनरल मैनेजर थे साउथ सेंट्रल रेलवे के। 2018 से पहले रेलवे बोर्ड में सिर्फ चेयरमैन की पोजीशन थी या पोस्ट थी, मगर 2018 में चेयरमैन और जो सीईओ की पोस्ट है ना उसको एक कर दिया। तो यही क्वेश्चन पूछा है कि रेलवे बोर्ड में फर्स्ट सीईओ कौन थे? तो 2018 में फर्स्ट सीईओ थे विनोद कुमार यादव, सेकंड जो चेयरमैन और सीईओ थे सुनीत सुनीत शर्मा 2020 में। 2022 में विनय कुमार त्रिपाठी थे। प्रेजेंट की बात करेगा तो अनिल कुमार लाहोटी जी हैं हमारे चेयरमैन और सीईओ कहाँ के रेलवे बोर्ड के, कौन सी ट्रेन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है world longest train tunnel route, दुनिया के सबसे लंबा ट्रेन सुरंग मार्ग किस देश का है? तो स्विट्जरलैंड का है टनल मार्ग। ये ओपन हुई थी 1 जून 2016 को और सर्विस स्टार्ट कर दी थी इसने 11 दिसंबर 2016 से। और ये वर्ल्ड लॉन्गेस्ट टनल है, डीपेस्ट ट्रैफिक टनल है वर्ल्ड की। इंडिया की लॉन्गेस्ट टनल कौन सी है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अभी तक जो रेलवे टनल थी लॉन्गेस्ट इंडिया की वो थी पीर पंजाल टनल, जिसको हम टी एट्टी भी बोलते हैं। ये लॉन्गेस्ट थी 11.2 किलोमीटर की। मगर प्रेजेंट की बात करते हैं, ये कंप्लीट हो गई है टनल टी फोर्टी नाइन। ये लगभग बारह किलोमीटर, बारह पॉइंट पिछहत्तर किलोमीटर की टनल है। और ये किसको जोड़ती है? यूएसबी। यूएसबी याद रखिए, उधमपुर, श्रीनगर और बारामूला रेलवे स्टेशन को जोड़ती है। और ये लॉन्गेस्ट रेलवे टनल है इंडिया की। ये टनल जम्मू कश्मीर में पड़ती है। जो पीर पंजाल टनल है वो बनिहाल को जोड़ती थी कोजी कुंड वाले सेक्शन को, और जो टी फोर्टी नाइन टनल है वो जोड़ती है उधमपुर, श्रीनगर और बारामूला, मेनली बोल सकते हैं उधमपुर, उधमपुर से बारामूला को जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following country the passenger train were introduced for the first time in 1825। निम्नलिखित में किस देश में 1825 में पहली बार यात्री रेलगाड़ी की शुरुआत की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है इंग्लैंड में। 1825 में पहली बार रेलगाड़ी चली थी। तो 27 सितंबर 1825 में first locomotive, locomotive number first become the first world first steam locomotive बना था, जिसने कैरी पैसेंजर को कैरी किया था। और ये ट्रेन कहाँ से किसके बीच चली थी? ये चली थी स्टॉक, स्टॉकटन और डेरिंगटन रेलवे स्टेशन के बीच में, जो कि नॉर्थ ईस्ट इंग्लैंड में पड़ता है। जो रेलवे सिस्टम है ग्रेट ब्रिटेन का वो ओल्डेस्ट है वर्ल्ड में। जो लोकोमोटिव इंजन था, लोकोमोटिव नंबर फर्स्ट बोलते हैं उसको, उसको बनाया था किसने? जॉर्ज स्टीफेंसन ने बनाया था इस इंजन को। इन्हीं को बोलते हैं हम father of railway engine. Indian railway की बात करते हैं। इंडियन रेलवे, जो इंडियन रेलवे बोर्ड बना था मार्च 1905 में बना था और ये नेशनलाइज हुआ था 1950 में। ये दोनों क्वेश्चन याद रखने हैं। प्रेजेंट में बात करते हैं, 19 जोन है रेलवे के, 19 जोन है रेलवे के, और जो 18वां जोन था वो साउथ कोस्ट रेलवे जोन था। 19 जोन अगर जो मेट्रो रेलवे है ना कोलकाता की, उसको मिला देंगे तो 19 जोन है। जो 18 रेलवे जोन था कौन सा? साउथ कोस्ट रेलवे जोन। और फर्स्ट ट्रेन 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में चली थी बॉम्बे से थाने, 34 किलोमीटर डिस्टेंस थी। प्रेजेंट रेलवे मिनिस्टर है अश्विनी वैष्णव। जो फर्स्ट इलेक्ट्रिक ट्रेन चली थी इंडिया की उसको डेक्कन क्वीन बोलते हैं, जो इंट्रोड्यूस हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में, बॉम्बे से पुणे चली थी ये ट्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following was the first railway minister of independent India. निम्नलिखित में से कौन सा स्वतंत्र भारत में पहला रेल मंत्री था? तो इसका करेक्ट आंसर है जॉन मेथाई, रेलवे मिनिस्टर थे। 1947 की बात हो रही है, उसके बाद जब हमें आज़ादी मिल गई थी। तो John Mathai first railway minister थे इंडिपेंडेंट इंडिया के, और ये आईएनसी पार्टी से बिलोंग करते थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस से। उस टाइम जो फर्स्ट पीएम थे इंडिपेंडेंट इंडिया के वो जवाहरलाल नेहरू थे, और सेकंड पीएम थे लाल बहादुर शास्त्री जी। जो फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर थे इंडिपेंडेंट इंडिया के वो थे Shanmugam Chetty, first finance minister थे इंडिपेंडेंट इंडिया के। प्रेजेंट की बात करते हैं, रेलवे मिनिस्टर कौन है? अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the largest rail route in India. Bharat का सबसे बड़ा रेल मार्ग कौन सा है? इसके ऊपर भी मैंने सेपरेट लेक्चर बनाया है, अगर वो आपने लेक्चर नहीं देखा तो जरूर जाके जाके देखिए, उसमें मैंने पूरे रूट कवर कराए जो लार्जेस्ट और लॉन्गेस्ट रेल रूट है इंडिया का। इसका करेक्ट आंसर है डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। कौन सी ट्रेन चलती है? Vivek express. Vivek express longest, longest rail route है इंडिया का, जो कवर करती है डिब्रूगढ़ से Kanyakumari. Vivek express longest train route है इंडिया का, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। डिब्रूगढ़ कहाँ पड़ता है? डिब्रूगढ़ पड़ता है आसाम में, नॉर्थ ईस्ट स्टेट है हमारी, उसको कन्याकुमारी, कन्याकुमारी तमिलनाडु में। ये लगभग 4233 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करती है और ये 2013 में स्टार्ट करी थी, जब स्वामी विवेकानंद जी की डेढ़ सौ बर्थ एनिवर्सरी थी उस टाइम, उनके नाम पे ये ट्रेन है और ये वर्ल्ड में 24वें नंबर की है।
24 लॉन्गेस्ट ट्रेन है वर्ल्ड की विवेक एक्सप्रेस, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। जो विवेक एक्सप्रेस है वो पांच पांच ट्रेन है, पांच ट्रेन है विवेक एक्सप्रेस, उसमें लंबी है डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। मैंने उस लेक्चर में ये भी कवर कराया है, फाइव लॉन्गेस्ट ट्रेन है इंडिया की, वो सब कवर कराई है उस लेक्चर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is longest rail system. Next question है निम्नलिखित में से कौन सी सबसे लंबी रेल प्रणाली है? तो इसका करेक्ट आंसर है ट्रांस साइबेरियन रेलवे। इसके बाद जो लेक्चर आएगा मेरा वो लॉन्गेस्ट रेल सिस्टम आएगा वर्ल्ड का। वर्ल्ड में कौन सा रेल सिस्टम सबसे लंबा है और फ्लीट सिस्टम जो मालगाड़ी है वो कौन सी लंबी ट्रेन है हमारी। जो ट्रांस साइबेरियन रेलवे है वो कनेक्ट कर वेस्टर्न रशिया को कनेक्ट करती है जो ईस्टर्न रशिया है उसको। लगभग 9300 किलोमीटर इसकी लंबाई है, लेंथ है। ये ट्रेन स्टार्ट होती है कैपिटल मॉस्को है रशिया की, वहां से, और ये कहाँ तक जाती है? व्लादिवोस्टोक तक जाती है। और ये स्टार्ट हुई थी 1916 में। तो ट्रांस साइबेरियन रेलवे का नाम मत भूलिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमने कराए डीएफसी एग्जाम के लिए, उसका ये पार्ट ए था। बहुत सारे पार्ट आएंगे इस सीरीज के। थ्योरी में कुछ छूटा होगा मैं कवर करा दूंगा इस लेक्चर में। इसके बाद जो लेक्चर आएगा उसमें जो लॉन्गेस्ट ट्रेन बची है हमारी वर्ल्ड की वो कवर कराऊंगा मैं, और करंट अफेयर का लेक्चर आएगा। जितनी भी थ्योरी थी मैंने कवर करा दी है जिससे क्वेश्चन आ सकते थे, और जो बचा है मैं कवर कराऊंगा आने वाले वीडियो में। इसलिए मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाली सीरीज़ स्टार्ट करी है, और मैं बायोलॉजी वाली सीरीज़ लेके आने वाला हूँ। इकट्ठा क्वेश्चन करेंगे वन लाइनर बायोलॉजी के। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके एक सब्सक्रिप्शन से मुझे बहुत हेल्प होती है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। और अगर आपकी इसके पी आपको कोई भी पीडीएफ चाहिए तो आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लीजिए हमारा। लाइक करें वीडियो को, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching MW classes.